दोस्तो सपने में दिखने वाली इन घटनाओं को माना जाता है शुब, जल्द ही मिलते हैं अच्छे समाचार, सोने के बाद हम सुअपन लोग की दुनिया में पहुंच जाते हैं, अक्सर हम सपने में ऐसी चीजे देखते हैं, जिनका कभी कभी हमारी वास्तविक जिंदगी स कोई सम्बंद नहीं होता है, परंतु सपने में दिखाई देने वाली हर चीज का कुछ न कुछ मतलब जरूर होता है, चलिए जानते हैं किस प्रकार का सपना देखना शुब माना जाता है एक, सपने में पहाड पर चड़ना, अगर आपको सपने में पहाड दिखे या पहाड पर चड़ रहे हैं, तो इस सपने का मतलब होता है कि आपको जीवन में तरक्की मिलने वाली है, चड़ाई पर चलने या चड़ने के सपने अकसर जीवन में आने वाली तरक्की को दिखा 2. सपने में तोता देखना जीवन में धेर सारी खुशियां आने वाली हैं फूल खुशी का प्रतीक हैं और फूलों से लदा पेड़ खुशियों के आगमन का ही संकेत माना जाता है 4. मृत्यू देखना हिंदू शास्त्रों के अनुसार अगर हमें सपने में किसी अपने परिजन की मृत्यू दिखाई देती है तो इसका मतलब है कि उसकी आयू में व्रद्धी हो गई है 5. शिप पारवती को देखना अगर किसी लड़के या लड़की की शादी नहीं हो रही है और उसे सपने में शिप पारवती के दर्शन होते हैं तो इसका मतलब है कि उसकी जल्द ही शादी होने वाली है 6. भवन का निर्माण देखना अगर आपको सपने में किसी भवन या इमारत का निर्माण कार्य दिख रहा है तो उसका मतलब आपके जीवन में तरक्की के साथ धन प्राप्ती होने वाली है 7. जाडू का दिखना हिंदू शास्त्रों के अनुसार जाडू को लक्षमी का रूप माना जाता है और आपको सपने में यदि जाडू दिखाई देती है तो इसका मतलब है कि मा लक्षमी की आप पर क्रपा होने वाली है 8. सपने में नेवले का दिखना पोराडिक शास्त्रों के अनुसार सपने में नेवले को देखना भी शुभ माना जाता है सपने में नेवला दिखना हमारे आर्थिक पक्ष को मजबूत करने में सहायक होता है